हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Leaf Spring के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट की जो वीडियोस थी उसमें हमने Suspension System के बारे में पढ़ लिया था, जिसमें हमने Suspension System के Basics, उसकी टाइप्स के बारे में पढ़ा था और फिर मैकफर्सन और डबल विशबोन सिस्टम के बारे में पढ़ लिया था। तो उसी तरह से आज हम Leaf Spring के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो समझते क्या होता है ये। तो मैं आपको इसी तरह की वीडियो बनाना चाहता, इसी तरह से नोट तैयार करना चाहता था, बट यहाँ पर मैंने पहले से बना के रखे हुए थे नोट्स, तो इसलिए आज आपको मैं यहीं से समझा रहा हूँ। तो पहले हम Leaf Spring की Construction वगैरह देख लेते हैं, किस तरह की Construction होती है इसकी। उसके बाद हम समझते हैं इसकी Working और इसके क्या Advantage Disadvantage हैं, सब कुछ डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले Leaf Spring में बेसिकली क्या हमारे पास, ये जो हमारे पास Leaf Spring है सामने जो ज़्यादा देखने को मिलता है आपको ऑटोमोबाइल में, जिसको सस्पेंशन में यूज़ किया जाता है, वो ज़्यादातर मैक्सिमम केसेस में आपको Multi leaf spring देखने को मिलेगा। मतलब कि एक से ज़्यादा वहाँ पे ये लीफ हैं, जो Leaf Spring है वो एक से ज़्यादा है, और साथ ही साथ ये सेमी एलिप्टिकल टाइप के Leaf Spring होंगे जो भी आपको ज़्यादातर ऑटोमोबाइल में देखने को मिलेंगे। तो हम इसलिए Multi leaf spring के बारे में ही आज पढ़ेंगे। तो इसमें बेसिकली होता क्या है, एक सबसे बड़ा स्प्रिंग होता है जिसको मेन स्प्रिंग बोलते हैं, और मेन स्प्रिंग को जो टेक्निकल नाम, जिसको ज़्यादा नाम दिया जाता है ऑटोमोबाइल में, उसको Master लीफ कहा जाता है। जो सबसे ऊपर वाला स्प्रिंग जो है, जैसे आपको स्क्रीन में भी दिख रहा है, तो ये Master लीफ है, ठीक है। इसके बाद और भी स्प्रिंग आ जाते हैं, Leaf Spring आ जाते हैं, जिनका साइज़ जो है वो छोटा छोटा होता है। मतलब बेसिकली इसको लीफ कहते हैं हम इस चीज़ को। तो सबसे बड़ा जो लीफ है, सबसे बड़ा जो स्प्रिंग है वो Master लीफ। उसके बाद और भी आते हैं लीफ, लेकिन वो छोटे छोटे साइज़ के होते जाते हैं। जैसे ये सबसे बड़ा साइज़ था, फिर छोटा कम हो गया, उससे कम साइज़ हो गया, उससे कम साइज़ हो गया। तो जो बाकी के जो स्प्रिंग्स थे, जो बाकी के लीफ थे, उनको कहते हैं ग्रेजुएटेड लीव्स। सबसे जो बड़ा मेन था उसको बोलते हैं Master लीफ, उसके बाद के जो लीव्स हैं उनको बोलते हैं ग्रेजुएटेड लीव्स, ठीक है। और जो Master लीफ के दो एंड होते हैं, एक ये वाला एंड हो गया और एक ये वाला एंड हो गया, इसको हम कहते हैं Eye. तो ये थोड़ा बेंड शेप का होता है, इस तरह की शेप का होता है ये। तो ये जो यहाँ वाला एंड होगा और यहाँ वाला एंड होगा, इसको हम बोलते हैं Eye, ठीक है। तो उसके बाद एक सेंटर में इसका U bolt लगा होता है, जिसकी हेल्प से ये क्या होता है, जो भी हमारे पास एक्सेल वगैरह आता है उसे कनेक्टेड रहता है। ये U bolt की अरेंजमेंट है पूरी। इसके साथ क्या होता है, ये जो Leaf Spring की अरेंजमेंट है पूरी, ये एक्सेल के साथ अटैच रहती है, जैसे आप स्क्रीन में भी देख रहे हो। और उसके बाद यहाँ पे साइड में जो आपको दिख रहे हैं क्लिप्स, इनको रीबाउंड क्लिप्स कहते हैं। ये बेसिकली इन सारे स्प्रिंग्स को आपस में बनाए रखते हैं, पकड़ के रखते हैं। तो ये रीबाउंड क्लिप इसलिए इसका नाम है। उसके बाद यहाँ पे सेंट्रल क्लैम्प भी आता है, जैसे आपको सामने स्क्रीन पे भी दिख रहा है। तो अब उसके बाद एक चीज़ और यहाँ पर, ये जो पूरी लेंथ है यहाँ पर स्प्रिंग की, इसको स्पैन कहा जाता है। और अगर हम डेरिवेशन करेंगे तो उसको 2L के बराबर माना जाता है। तो ये पूरी जो चीज़ है इसको स्पैन बोलते हैं, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ को स्पैन बोलते हैं। अब ये जो चैसी से कनेक्टेड रहेगा अगर, तो इसका एक एंड जो है वो फिक्स्ड रहता है, दूसरा एंड मूवेबल होता है। मतलब ये जो आपको जैसे स्क्रीन में भी देख सकते हो, जो यहाँ पे एंड कनेक्टेड है ये Shackle से कनेक्टेड रहता है। तो एक एंड जो है फिक्स रहता है, एक एंड जो है मूव कर सकता है।
जैसे होता क्या है, अगर आप किसी रफ सरफेस में आ गए हो, गाड़ी चला रहे हो, रफ सरफेस में आ गए हो, या फिर कोई बम्प आ गया रोड में, या फिर किसी तरह की कहते हैं कि या बम्प मान लो किसी तरह गड्ढा वगैरह आ गया इस तरह से मान लो, ठीक है। तो वहाँ पर होता क्या है कि जैसे गाड़ी ने मतलब मान लो कि गाड़ी के अप एंड डाउन मोशन हो गया, तो जैसे गाड़ी यहाँ पे व्हील कॉन्टैक्ट में थे रोड के, अब वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठ गए, उसके कारण क्या होता है स्प्रिंग भी ऊपर की तरफ उठते हैं। जब स्प्रिंग ऊपर की तरफ उठते हैं तो यहाँ का एंड जो थोड़ा सा आगे मूव कर सकता है, क्योंकि एक एंड फिक्स नहीं रहता, तो ये वाला एंड यहाँ से जैसे ही ऊपर की तरफ उठता है तो वो थोड़ा सा आगे की तरफ चला जाता है। ये वाला जो एंड है जैसे यहाँ पे इस पर झटका लगेगा तो ऊपर की तरफ जाएगा, तो ये थोड़ा सा आगे की तरफ मूव कर जाएगा। तो उसके बाद जैसे ही वो अपने स्टेबल कंडीशन में आएगी गाड़ी तो फिर से अपनी पोजीशन अचीव कर लेगा। तो ये आ गया बेसिकली, इसलिए यहाँ पर एक एंड जो फिक्स रखा होता है, एक एंड मूवेबल रखा होता है। अगर दोनों को फिक्स कर देंगे तो जैसे ही ऊपर उठेगा तो टूट जाएगा, ये तो ब्रेक हो जाएगा, तो इसलिए इसके एक एंड को मूवेबल रखा होता है। तो बाकी Working वगैरह इसी तरह से इसकी सारे जो लीव्स हैं वो सारे कनेक्टेड हैं एक दूसरे से, पूरी तरह से टाइट स्ट्रक्चर है, टाइट नीट स्ट्रक्चर कहा जाता है इसको। जब भी कोई बम्प वगैरह आएगा या कोई स्पीड ब्रेकर आएगा तो तब क्या होगा, गाड़ी उछलेगी अगर, तो वहाँ पर क्या होगा, ये सारे जो है स्प्रिंग ऊपर की तरफ जाएंगे और आगे की तरफ मूव करेंगे। तो मतलब होगा क्या, इसके जो ऊपर की अरेंजमेंट है जैसे आप स्क्रीन में देख रहे हो, तो होगा क्या बेसिकली ये तो ऊपर नीचे अप डाउन कर लेंगे, बट जो ऊपर की बॉडी है वहाँ तक ऐसे कोई चीज़ वाइब्रेशन वगैरह जो है वहाँ पर पहुँचेगी ही नहीं। क्यों? क्योंकि सारा जो सिस्टम था, जो भी बम्प वगैरह हो रहे हैं, जो भी वाइब्रेशन शॉक्स वगैरह जनरेट हो रहे हैं, वो सारे स्प्रिंग जो है एब्जॉर्ब कर लेंगे। खुद जो अप डाउन हो सकते हैं, ये आगे पीछे मूव कर सकते हैं, बट जो ऊपर की बॉडी है वहाँ तक ये किसी भी तरह की वाइब्रेशन या किसी भी तरह का जो बम्प, वो किसी भी तरह की वाइब्रेशन होगी, किसी भी तरह का कुछ ऐसे तरह का कुछ होगा तो वो कुछ भी ऊपर की बॉडी तक नहीं पहुँच पाएगा, सब कुछ ये अपने में ही एब्जॉर्ब कर लेंगे। एक चीज़ तो इसकी ये है। एक और Advantage का वो थोड़ी देर बाद डिस्कस कर लेते हैं। एक बार कुछ नोट्स में कुछ लिखा हुआ आपको डिस्कस करके बताता हूँ क्या लिखा हुआ है। Construction की बात करें तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो हम यूज़ करते हैं ऑटोमोबाइल में वो सेमी एलिप्टिकल टाइप का है, कई सारी प्लेट से बना होता है जिनको हम लीफ कहते हैं, जिनकी लेंथ जो है धीरे धीरे कम होती जाती है। सबसे जो लंबा वाला लीफ है उसको मेन लीफ या फिर Master लीफ कहा जाता है और बाकी के लीव्स को ग्रेजुएटेड लीव्स कहा जाता है। स्प्रिंग जो है वो एक्सेल से U bolt की हेल्प से कनेक्टेड रहता है, जैसे आप स्क्रीन में देख रहे थे। रीबाउंड क्लिप्स को सभी लीव्स को इकट्ठे रखने के लिए, होल्ड करने के लिए बनाए लगा जाता है। और सेंट्रल क्लैंप की बात करें तो Leaf Spring की पोजीशन को अगर एक्सेल से मेंटेन करके रखना है, बनाकर रखना, तो वहाँ पे सेंट्रल क्लैंप का यूज़ किया जाता है। अब स्टैंडर्ड साइज जो रखा गया Leaf Spring का उसकी बात करें तो उसकी विड्थ जो है वो 25 से 80 mm तक रखी जाती है, 25 से 80 mm तक। थिकनेस की बात करें तो 28 से 8 mm तक भी हो सकती है और 10 से 16 mm तक भी हो सकती है। अब इसके बनने की बात करें, Design की बात करें तो इसका जो मॉडल तैयार किया जाता है वो प्रो ई Software है उसमें किया जाता है, और इसको फिर उसके बाद एनसी जो Software है वहाँ पे इंपोर्ट किया जाता है। वहाँ पे उसमें अलग अलग तरह की लोड कंडीशंस लगाई जाती हैं और स्ट्रेस स्ट्रेन के चेंजेस लगाए जाते हैं वहाँ पे, और उसके बाद ग्राफ वगैरह लिया जाता है, उसके बाद ही इसको एक्चुअली मैन्युफैक्चर किया जाता है। ठीक है, और भी कुछ इसकी चीज़ें बातें, मेन चीज़ें ये हैं कि अगर Materials की बात करें तो ज़्यादातर जो मटीरियल है वो प्लेन कार्बन स्टील यूज़ किया जाता है, जिसमें कार्बन की परसेंटेज रहती है 0.9 से लेकर 1% तक। और इंडियन स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग जो रिकमेंड Materials हैं वही सामने आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हो। अब इसके एडवांटेजेस की बात करें, एक तो आपको बताया सस्पेंशन का जो काम होता है वही काम इसका भी है। दूसरा मेन Advantage इसका एक और भी है, वो ये है कि ये वर्टिकल, मतलब इसमें कितना भी लोड आप लगा दोगे ये एब्जॉर्ब कर लेगा, उसको सहन कर सकता है। जैसे अगर हम बात करें, लास्ट की वीडियोज़ में हमने डिस्कस किया था डबल विशबोन के बारे में, मैकफर्सन के बारे में, वो थे नॉर्मल व्हीकल्स के, जैसे हम Car की बात करें इन सब चीज़ों में वो ठीक है, बेटर है। बट अगर कोई ऐसी गाड़ी जिसमें ज़्यादा लोड ले जाने, जैसे अगर हम ट्रक्स की बात करें या लोडेड गाड़ी जो भी होती है, कमर्शियल व्हीकल्स की बात करें, तो उन पर ज़्यादा लोड रहता है, तो उनका अपना खुद का वेट ज़्यादा होता है। और उसके बाद अगर लोडिंग की बात करें, जब हम सामान लोड करते हैं उसका वेट और बढ़ जाता है। तो वहाँ पर अगर हम क्या करेंगे, अगर हम double wishbone suspension system use करना स्टार्ट कर देंगे तो उसके कारण क्या होगा, सारा वेट एक ही जगह कंसंट्रेट होगा। क्योंकि हमने देखा था वहाँ पे कॉइल स्प्रिंग की अरेंजमेंट थी, तो वहाँ पर अगर हम ज़्यादा लोड लगाएंगे तो वो छोटे से एरिया पे कंसंट्रेट होगा, जिसके कारण उस कॉइल स्प्रिंग की उस जो शॉकर या डैम्पर भी अरेंजमेंट है उसके ब्रेकेज के चांसेस है, वो टूट भी सकता है। बट यहाँ पे अगर हम Leaf Spring की बात करें तो यहाँ पर क्या है, जितना भी आप लोड डालोगे वो सारा प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, क्योंकि इसकी लेंथ भी देख सकते हो ज़्यादा है, आप स्क्रीन में भी सामने देख रहे हो। तो यहाँ पर जितना भी आप लोड डालोगे, लोड इस पर अप्लाई करोगे तो वो प्रॉपरली बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, जिसके कारण लोड को बेयर करना ईजी रहेगा। इसके कंपैरिजन में बाकी जो सस्पेंशन था डबल विशबोन वगैरह, उनके कंपैरिजन में ये ज़्यादा लोड इसलिए बेयर कर सकता है। तो ये Advantage है इसका, इसलिए इसको ज़्यादातर काम पे आपको देखने को मिलेगा। जहाँ पर भी हैवी व्हीकल जो ज़्यादा लोड उठाते हैं वहाँ पर आपको Leaf Spring देखने को मिलेंगे, वहाँ पे आपको कॉइल स्प्रिंग वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे, ये आपको स्प्रिंग देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले स्टार्टिंग में भी Master ये Leaf Spring ही आए थे, तो इसकी कुछ एडवांटेजेस थी। अब Disadvantage की बात करें तो हमें यहाँ पे जो मोशन की डायरेक्शन है वो कम ही देखने को मिलती है। जैसे हमने डबल विशबोन में देखा था, वहाँ पे अप एंड डाउन मोशन जो वर्टिकल फोर्सेस थी उनके लिए तो भी बेटर था ही था, साथ ही साथ जब हमें कॉर्नरिंग वगैरह करनी होती थी तभी वो बेनिफिशियल था, तभी बेनिफिट था। बट अगर हम इसकी बात करें, Leaf Spring की बात करें, तो जैसे हम देख रहे हैं सामने, ये क्या करेगा, अगर अपवर्ड वर्टिकल लोडिंग होगी, वर्टिकल लोड लगे या अपवर्ड मोशन होगा तो ये बेटर रहेगा कि जैसे अगर जंप लगेगी गाड़ी को, Leaf Spring ऊपर की तरफ उठेगा वापस नीचे आ जाएगा, तो मतलब वर्टिकल लोड में ये बेटर है। बट अगर हम टर्न वगैरह करना होगा, कॉर्नरिंग वगैरह की बात करेंगे, तो वहाँ पर इसका सामने दिख रहा है किसी भी तरह का यूज़ नहीं है, क्योंकि ये एक ही तरह से इसी तरह का Design है इसमें। अगर हम डबल विशबोन वाली वीडियो देखेंगे तो वहाँ पर क्या था, दो विशबोन्स थी, सीधा व्हील हब से कनेक्टेड थी और एक साइड चैसिस से कनेक्टेड था, तो वर्टिकल मोशन में भी काम आ रहा था, कॉर्नरिंग में भी काम आ रहा था। ये जो एक्सेल के साथ कनेक्टेड रहता है नीचे से, जैसे आप स्क्रीन में देख रहे हो, तो सिर्फ वर्टिकल लोड में ही काम आएगा, कॉर्नरिंग वगैरह में इसका कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि ये तभी हम यूज़ करेंगे जब हमें कंफर्ट ना देखना हो, बल्कि हमें ये चीज़ें देखनी हो कि गाड़ी में कितना लोड है। मतलब अगर हैवी व्हीकल है तो वहाँ पे हम इसको लगाएंगे ही लगाएंगे। बट अगर कंफर्ट की बात करेंगे तो कंफर्ट वाली गाड़ी में Leaf Spring को लगाने को कोई बेनिफिट ही नहीं है, वहाँ पे हम डबल विशबोन हो गया, सिंगल विशबोन, इस तरह के Suspension System यूज़ करेंगे। तो ये थे कुछ Leaf Spring के एडवांटेजेस और Disadvantage. तो बाकी आपको किसी भी तरह का कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। बाकी अब आपको दिखा दूंगा मैं आपको स्क्रीन में कुछ देर में, अभी कुछ सेकंड्स में आपके सामने वीडियो आ जाएगी एक Leaf Spring की। उसमें आपको Parts नहीं बताऊंगा, आप खुद ही समझ लेना क्या रिबाउंड क्लिप है, क्या ग्रेजुएटेड लीव्स हैं, कौन सा Master लीफ है। बट मैंने एक वीडियो बनाई छोटी सी 10-12 सेकंड की, वो आप देख लो, वहाँ से आपको पता लग जाएगा Leaf Spring actually में कैसे दिखते हैं। तो आज की वीडियो में बेसिकली इतना ही है। Thank you, जय हिंद।